नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग जानते हैं मांगलिक योग और manglik dosh के बारे में। मांगलिक जो है बच्चे बच्चे के नाम पे होता है, लेकिन मांगलिक होता क्या है, मांगलिक होने से नुकसान क्या होते हैं, मांगलिक होने के फायदे क्या होते हैं, मांगलिक की शादी मांगलिक से हो तो क्या होता है, मांगलिक की शादी नॉन मांगलिक से हो जाए तो क्या होता है, और मंगल से मांगलिक क्या होता है, शनि से मांगलिक क्या होता है, इसके सिर्फ इफेक्ट्स क्या होते हैं, क्योंकि हम सबको इफेक्ट्स की जानकारी चाहिए, इसलिए मैं सिर्फ आपको इफेक्ट्स के बारे में बताने लगा हूं। तो आइए जानते हैं समय व्यर्थ किए बगैर। दोस्तों ये स्क्रीन आप देख पा रहे हो, इस स्क्रीन में मैंने दो कुंडलियां बना रखी हैं। इस कुंडली में जो कुंडली इस वक्त जिसमें मैंने ये मेष लगन की कुंडली बनाई है, इस कुंडली में फर्स्ट हाउस में मंगल लिखा है, फोर्थ में मंगल लिखा है, सेवेंथ में, एट्थ में और ट्वेल्थ में। इन इन घरों में यानी एक, चार, सात, आठ और बारह, इन घरों में अगर आपकी कुंडली में मंगल ग्रह बैठे हैं तो आप मंगल से मांगलिक हैं। और सेम एक, चार, सात, आठ, बारह, इन घरों में अगर आपकी कुंडली में शनि ग्रह बैठे हैं तो आप शनि से मांगलिक हैं। अगर आपकी कुंडली में इन्हीं एक, चार, सात, आठ, बारह घरों में मंगल भी है और शनि भी है, फॉर एग्जाम्पल कि अगर आपका फर्स्ट हाउस में मंगल है, फोर्थ हाउस में शनि है, तो आप मंगल और शनि दोनों से मांगलिक हैं, यानी कि डबल मांगलिक हैं। उसके बाद अगर आपका लगन में मंगल है, सातवें में शनि है, तो भी आप मंगल और शनि दोनों से डबल मांगलिक हो। अगर आपका फोर्थ में मंगल है, ट्वेल्थ में मंग-, शनि है, तो भी आप डबल मांगलिक हो। यानी एक, चार, सात, आठ, बारह में अगर आपका मंगल और शनि दोनों ग्रह अगर शामिल हैं तो आप डबल मांगलिक हैं और सारी उम्र के पक्के मांगलिक हैं। उसे आप दोष भी कंसिडर कर सकते हैं। अब दूसरी बात, जो इंसान मांगलिक होता है उसके गुण क्या होते हैं। मांगलिक इंसान जो होता है वो काफी एक्टिव होता है, उसको गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है, छोटी-छोटी बातों पे गुस्सा आ जाता है, शॉर्ट टेम्पर्ड होता है, अपनी उम्र से कम दिखता है। मांगलिक इंसान जो होता है वो हमेशा बब्बर शेर की तरह होता है, चीते की तरह होता है, यानी कि वो पहले सुनता रहेगा, सुनता रहेगा, सुनता रहेगा, उसके बाद जब उसकी लिमिट क्रॉस हो जाएगी तो एकदम से फूटेगा, और जब उसका गुस्सा फूटेगा तो वो बहुत ही ज्यादा खराब गुस्सा, उसे आप कह सकते हो बहुत ही गंदा गुस्सा करता है। और कई बार तो दोस्तों को, रिश्तेदारों को छोड़ने में भी एक मिनट भी नहीं लगाते।
मंगलीक इंसान की शादी हमेशा मांगलिक इंसान के साथ ही करनी चाहिए। जो लोग मांगलिक होते हैं उनको आगे से भी बराबर की टक्कर मिले, उतनी ही स्ट्रेंथ आगे से मिले, तो ही मांगलिक जो कुंडली है वो एक सूटेबल, एक जेन्युइन मैरिड लाइफ को स्पेंड कर सकती है। अगर किसी मांगलिक इंसान की शादी दूसरे नॉन मांगलिक इंसान के साथ कर देंगे तो उनकी लाइफ में बहुत नेगेटिव इफेक्ट्स आएंगे। यानी जो इंसान नॉन मांगलिक है वो काफी शांत स्वभाव का होगा, और जो इंसान मांगलिक है वो शॉर्ट टेम्पर्ड भी होगा, गुस्से वाला भी होगा। जो मांगलिक इंसान है उसके ग्रह दूसरे इंसान पर बहुत ज्यादा भारी पड़ते हैं, और इफेक्ट्स क्या आते हैं कि उनका धीरे धीरे काम डाउन आना शुरू हो जाता है, कारोबार बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में आना शुरू हो जाता है, उनकी प्रॉपर्टीज, उनकी दुकानें, उनके घर सेल होने की कगार पर आने शुरू हो जाते हैं। सेकंड इफेक्ट क्या आता है कि जब कोई मांगलिक की शादी नॉन मांगलिक से हो जाए तो नॉन मांगलिक इंसान के घर में बीमारियां आनी शुरू होती हैं, और वो बीमारियां ब्लड से रिलेटेड होती हैं, जैसे कि डायबिटीज है, ब्लड प्रेशर है, थायराइड है, यानी कि क्रॉनिकल डिजीजेस जो कि सारी उम्र चलनी है और उसकी लगातार दवाई खाते रहना पड़ता है। तीसरी चीज क्या आती है, उनके घरों में ऑपरेशंस होने शुरू हो जाते हैं, सर्जरीज होनी शुरू हो जाती हैं। कई बार तो पेट की गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स और जो गैस्ट्रिक सर्जरीज हैं वो मेजर लेवल पर भी चली जाती हैं और जानलेवा भी साबित होती हैं। उसके बाद धीरे धीरे इन घरों में जहां की मांगलिक की शादी नॉन मांगलिक से हो जाए, उनके घरों में कोल्ड वॉर बढ़ जाती है। मींस कि चुप रहकर लड़ने वाली लड़ाइयां, यानी कि आपसी रंजिश शुरू हो जाती है, घरों के बंटवारे होने शुरू हो जाते हैं और धीरे धीरे आपसी कला कलेश इतना बढ़ जाता है कि बाप बेटे का आपसी कलेश होगा, माँ बेटे का कलेश होगा, और धीरे धीरे वो कोल्ड वॉर्स आपसी बिल्कुल मेल जोल जीना मरना खत्म करवा देती है। उसके बाद अगर मांगलिक डबल कोई है या बहुत भारी मांगलिक है या मंगल की डिग्रीज बहुत ज्यादा स्ट्रांग हैं, तो ऐसा इंसान अपने स्पाउस पर, यानी अगर लड़का मांगलिक है तो लड़की नॉन मांगलिक है तो लड़की की हेल्थ के लिए, और अगर लड़की मांगलिक है और लड़का नॉन मांगलिक है तो लड़के की हेल्थ के लिए जानलेवा साबित होता है, यानी कि मृत्यु भी हो सकती है। और ये प्रैक्टिकली देखी गई चीजें हैं। इसलिए आप सबसे सलाह है कि जो शख्स भी मांगलिक है वो नॉन मांगलिक इंसान से शादी ना करे और जो लोग नॉन मांगलिक हैं वो मांगलिक से शादी ना करें, क्योंकि इसका कोई भी सोल्यूशन जो है वो नहीं होता। लव मैरिजेस होती भी हैं जो कि मांगलिक नॉन मांगलिक कंसिडर नहीं करते, लेकिन टूट भी जाती हैं, आप लोगों ने देखा होगा। अरेंज मैरिजेस में भी अगर आप ये चीज करते हैं तो वो भी जरूर टूट जाती हैं, खराब हो जाती हैं, सारी उम्र कला कलेश खत्म नहीं हो पाता। इसलिए इसका प्रिकॉशनरी मेजर ले लेना ज्यादा समझदारी है और इसके उपाय की तरफ ना ही जाया जाए तो बेहतर है। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर जरूर कर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया सुनने के लिए, धन्यवाद।